Hello students, you most welcome. अभी तक हमने एक यूनिट को पूरी तरह से कंप्लीट किया है। पूरी तरह से 90 परसेंट से ज़्यादा क्वेश्चंस हमने वहाँ पर थ्योरी लेक्चर में कवर कर लिए हैं। इसके बाद भी कुछ ऐसे पॉइंट्स शेष रह गए जिनको हम अलग से तैयार कर रहे हैं। अगर आपने पूरे नौ वीडियो और प्लस आपने ये वीडियो और इसके बाद एक और वीडियो आएगा एमसीक्यूज़ का, इतना एक यूनिट के लिए कंप्लीट कर लिया तो यकीन मानो आपका कंप्यूटर में एक यूनिट से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। और इसी तरह से हम अगली नौ यूनिट को भी कंप्लीट करेंगे। टोटल हमको कंप्यूटर में दस बड़ी बड़ी मेन यूनिट कंप्लीट करना है। अगर यही स्ट्रेटजी आपने बना के रखी तो आपका कंप्यूटर का कोई भी क्वेश्चन किसी भी एग्ज़ाम में नहीं हटेगा, नहीं हिलेगा। देखिए, कंप्यूटर एक मशीन है, याद रखना कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। आधुनिक कंप्यूटर के पिता है, आधुनिक कंप्यूटर के पिता एलन ट्यूरिंग है। याद रखना आधुनिक कंप्यूटर के पिता एलन ट्यूरिंग है, जबकि कंप्यूटर के जनक चार्ल्स बेबेज है और ये आधुनिक कंप्यूटर के पिता है। कैलकुलेटर का आविष्कार किसने किया था? कैलकुलेटर का आविष्कार पास्कल ने किया था। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिएक था। कंप्यूटर स्क्रीन पर छोटी टिमटिमाती रेखा कहलाती है कर्सर, कर्सर कहलाती है। कंप्यूटर बंद करने की प्रोसेस क्या कहलाएगी? शट डाउन कहलाता है, शट डाउन। कंप्यूटर का मस्तिष्क है सीपीयू, कंप्यूटर का मस्तिष्क है। मॉनिटर को कहा जाता है वीडियो। फंक्शन कीज की संख्या होती है, फंक्शन कीज की संख्या बारह होती है। एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में बदलने की विधि डिजिटलाइजेशन कहलाता है, डिजिटलाइजेशन। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर था, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ था। नंबर सिस्टम में प्रयोग होता है, ज़ीरो और एक नंबर सिस्टम में प्रयोग होता है। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिएक था। वायरस होता है, वायरस एक प्रकार का प्रोग्राम होता है। कंप्यूटर की आईसी चिप बनी होती है, कंप्यूटर की आईसी चिप सिलिकॉन की बनी होती है। भारत की सिलिकॉन वैली स्थित है बेंगलोर। एक डिजिटल वॉच में किस तरह का एम्बेडेड हो सकता है? तो याद रखना कंप्यूटर एम्बेडेड हो सकता है। ठीक है, ये जो वन लाइनर देख रहे हैं आज के वीडियो में, इसमें आपका यूनिट वन पूरी तरह से एनालिसिस हो जाएगा। बैकअप क्या है? बैकअप सिस्टम की इंफॉर्मेशन की ठीक वैसी ही प्रतिलिपि रखना। प्रोसेस्ड डेटा कहलाता है, प्रोसेस्ड डेटा आउटपुट कहलाता है।
प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे क्या कहेंगे? उसे माइक्रोचिप कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर था? माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर था। कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। कंप्यूटर का जनक चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। ईडीपी का full form electronic data processing है। भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है? परम कंप्यूटर एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग होता था वैक्यूम ट्यूब प्रयोग होता था। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटरों में किस पद्धति का उपयोग होता है? द्विआधारी पद्धति का उपयोग होता है। कंप्यूटर के स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को हम कर्सर कहते हैं, कर्सर। भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है एका। सीपीयू का वह भाग जो अन्य सभी कंप्यूटर कंपोनेंट की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करता है, कंट्रोल यूनिट कहलाता है। कंप्यूटर में डेटा कहा जाता है चिप और संख्यात्मक सूचनाओं को। कंप्यूटर का नियंत्रक भाग कहलाता है सीपीयू। एएलयू परिचालक संपन्न करता है अर्थमेटिक में। वह हार्डवेयर डिवाइस जो डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में बदलता है प्रोसेसर कहलाता है। क्रे क्या है? क्रे एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर है। टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी में हुआ? टाइम टाइम शेयरिंग का प्रयोग तृतीय पीढ़ी में हुआ। सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तथा हार्ड कॉपी एक प्रिंटेड आउटपुट है। कंप्यूटर में अनवरत विद्युत आपूर्ति का संक्षिप्त रूप है यूपीएस। प्रथम गणक यंत्र कहलाता है अबेकस, पहला गणक यंत्र कहलाता है। सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी 1946 में। सबसे पहले आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई थी। आईसी चिप का विकास किसके द्वारा किया गया था? जे एस किल्बी के द्वारा आईसी चिप का विकास किया गया। जब कंप्यूटर दिए गए अनुदेशों पर कार्य करता है तब उसे कहा जाता है प्रोसेसिंग। वह ग्राफिकल तस्वीरें जो फाइल, फोल्डर आदि जैसे ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करती है क्या कहलाता है? आइकन कहलाता है, आइकन। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर होता है, सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर। विप्रो कंपनी के प्रमुख कौन है? अजीम प्रेमजी। एक परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप बनी होती है सिलिकॉन की। सेलेरॉन, पेंटियम और कोर क्रम प्राप्त प्रारूप है कंप्यूटर प्रोसेस के। कंप्यूटर का मुख्य पटल मदरबोर्ड कहलाता है। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है।
सुपर कंप्यूटर के जनक हैं, याद रखना सुपर कंप्यूटर के जनक विजय भाटकर है, विजय भाटकर। सुपर कंप्यूटर के लिए शब्द लंबाई की परास होती है चौंसठ बीट परास होती है। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति आई थी सन 1960 में महान क्रांति आई थी, क्योंकि यहीं से लोगों के मन में ये जागरूकता फैली कि कंप्यूटर नाम की एक चीज़ है जिसके द्वारा काम आसान होते हैं, जल्दी बन जाते हैं। कंप्यूटर कार्य नहीं कर सकता अंडरस्टैंडिंग का। गणना यंत्र अबेकस का आविष्कार चीन में हुआ था। मॉनिटर पर सबसे पहले दिखाई देने वाली स्क्रीन को डेस्कटॉप कहते हैं, जिस पर आइकन, फोल्डर आदि प्रदर्शित होते हैं। सत्य बात है। कभी कभी भी कंप्यूटर को सिर्फ डेस्कटॉप नहीं कहा जाता, इसे डेस्कटॉप कंप्यूटर पीसी मतलब पर्सनल कंप्यूटर के नाम से जाना जाता है। यह बात भी सही है। कंप्यूटर के अंदर डेटा को विद्युत संकेत के रूप में एक हार्डवेयर से दूसरे हार्डवेयर पर बस के द्वारा भेजा जाता है। बीट को बाइनरी डिजिट कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। बाइनरी में टू चॉइस होती है, ज़ीरो एंड वन। जब किसी संख्या पर आधार नहीं लगाया होता तब उस संख्या का आधार दशमलव दस होता है। कंप्यूटर का दिमाग, brain of computer, microprocessor या सीपीयू को कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर या सीपीयू को कहा जाता है। कंप्यूटर का दिल, heart of computer, ALU को कहा जाता है। ठीक है। सीपीयू तथा रैम को हमेशा संयोजन के हिसाब से कंप्यूटर में लगाया जाता है, बिल्कुल सही बात है। दो दिसंबर का दिन कंप्यूटर साक्षरता दिवस तथा तीस दिसंबर का दिन कंप्यूटर सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। यूट्यूब विश्व की सबसे बड़ी वीडियो लाइब्रेरी है, बिल्कुल सत्य घटना पर आधारित है। सीडेक का full form centre for development of advanced computing होता है। इस प्रकार हमने ये इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर किए हैं जो कि यूनिट वन से संबंधित है। इसके बाद और भी क्वेश्चंस रह गए हैं जिसको हम एमसीक्यूज़ के फॉर्मेट में कल कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तब तक आप बने रहिए, अपनी तैयारी को बेहतर बनाएं। ग्रुप फोर का नोटिफिकेशन कभी भी आ सकता है, संभावना है कि वो इसी सत्र में इसका एग्ज़ाम होने वाला है, बट फिर भी आप उस नोटिफिकेशन से पहले अपनी सारी तैयारी को कंप्लीट रखें। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा हम हर थ्योरी सब्जेक्ट के एमसीक्यूज स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, ऑल the best.